प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किसानों से किया संबाद संसत भवन में क्रशी कानूनों के खिलाफ आमादमी पार्टी ने पी-म के खिलाफ की नारेबाजी मुखे मंत्री अशोक गहलोत ने सरकार के दो साल होने पर गिनाई उपलब दिया क्रशी कानूनों को लेकर केंद्र सरकार पर जम कर साधा निशाना कस्टम विभाग की जैपुर एयरपोर्ट पर बड़ी कारवाई दुबई से तसकरी कर लाया जा रहा 36 लाव रुपए का सोना पकड़ा राजस्तान हाई कोट ने आई एस पदोन्वती को लेकर कैट में लंबित मामले में दखल से किया इंकार कहा याचिका पर सुनवाई का दिकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने पी-म किसान सम्मान मिधी के तहक मिलने वाली वित्य लाब की राशी की किस्त जारी कर दी है उन्होंने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये एक बटन दबा कर 9 करोड से अधिक किसान लाभार्तियों के खातों में 18,000 करोड रुपे ट्रांसफर किये इसके बाद किसानों से बाक्चीत में विपक्षपर निशाना साधते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि सरकार किसान के साथ हर कदम पर खड़ी है किसान चाहे जिसे अपनी उपज बेचना चाहे सरकार ने ऐसी विवस्था की है कि एक मजबूत कानून किसानों के पक्ष में खड़ा रहे कुछ राजनीतिक दल जिने देश की जनता ने लोकतांत्रिक तरीके से नकार दिया है वो आज कुछ किसानों को गुम्रह कर रहे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने संसद भवन में पूर्वी प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपेई और मदन मोहन मालविये को श्रधांज ले दी इसी दोरान आमादमी पार्टी के सांसदों ने क्रशी कानूनों को लेकर उनका विरोध किया वे किसान विरोधी काला कानून वापस लो MSP की गारंटी दो के नारे लगा रहे थे आप संसद संजय सिंग ने अपने विरोध का वीडियो ट्वीट कर कहा कि बहरे कानों को सुनाने के लिए तानाशा सरकार को जगाने के लिए संसद में प्रधान मंत्री के सामने किसानों के हक में हंगामा किया रक्शामंत्री राजनात सिंग ने अपनी एक रेली में दिली में धर्ने पर बैठे किसानों का जिक्र किया संशोधन करने को त्यार है भारतिये सूपरस्टार रजनिकांथ को ब्लड प्रेशर संबंदी दिक्कते होने के बाद अस्पताल में भरती कराया गया है भाजपा ने अपने ही सयोगी दल जद्यू को बड़ा जटका दिया है बिहार में नितीश सरकार में शामिल भाजपा ने अरुनाचल प्रदेश में नितीश की पार्टी जद्यू के छे विधायकों को तोड़ लिया है राज्ये में जद्यू पार्टी के साथ विधायक थे जिन में से छे भाजपा में शामिल हो गए है राज्ये विधानसभा के अनुसार पेपुल्स पार्टी ओफ अरुनाचल के लिका बाली निर्वाचन शेत्र से विधायक करदो निग्योर भी भाजबा में शामिल हो गए हैं राद्यू के इन शे विधायकों ने इससे पहले पार्टी के वरिष्ट सदस्यों को कथित तौर पर बिना बताए तालीम तबो को विधायक गल का नया नेता चुन लिया था जे डियू ने घटना पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए अनुजित और गैर दोस्ताना बताया है मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने सरकार के दो साल पूरे होने पर मीडिया से समवाद किया इस दोरान मुख्यमंद्रिय शोग गहलोत ने भाजपा और केंद्र की मोधी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज लोग तंत्र खत्रे में है समविधानिक संस्थाओं का दुरुप्योग किया जा रहा है कोरोना महामारी से जूज रहे राज्यों के साथ केंद्र का खतरनाक व्यवाहार है स्यम गयलोत ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ग्रह मंत्री अमिच्चा और कुछ उनके चहेते लोग चुनी हुई सरकारों को गिराने का प्रयास कर रहे है अगर आज्टान सतरक है और कुछ भूका ने सोय तो किसी भी नागरी ने कमी नी रखी जर्व है कहते हुए कि तमाम तरिको मिन आवान किया तेमाम पाड़ी पाड़ी लोग गलाया धर्म गुरूं को बलाया तो डॉक्टर्स को बलाया है एक्टिविस्ट को बलाया और जन कावान किया सूचल को संटर्ण सामनी श्रष्टा है सबने मिलकर कि पकवा काना हो चाय सुका कर दर्गे पहंचाना हो अग्साइकार नहीं प्रती परिवाद तीन हजार पांच से तरी बत्तिस लाग लोगों को प्री अनाइज प्री दालें साथार मेंने तक सबी तरह से हमने सिस्टेदी कर दी लॉक्डाउन में कि लोगों को यह मैसूस नियोगा रिम तकलिप में इसलिए राधतान में आप देखा हुआ है जनता साथ देजिए को और ना केंड़ को बैभी आप से आवान करूंगा आ अपने खुद का अपने परिवार का और जिता बिख सकते हो कौरना के बारे में उच्के वार माप कर देख पूरी तरह आगे बढ़ के लिखें लिख भी आपने और बना भी है इपावली केंदर आविये कहें पटा कर नहीं चूटेंगे और दंतेरस में एक पटा कर नहीं कॉरी दभी आशिर हो रहा है कि दंतेरस के दिन जैपूर के अंदर पटा के अवार भी नहीं आई इसकार पूरे पांच साल चलेगी पूर्वे डिप्टी सीएम सचिन पाइलेट ने केंदर सरकार पर भी निशाना साधा सरकार के स्थिर होने के सवाल पर पाइलेट ने कहा कि अलग-लग समय पर अलग-अलग पृस्तित्या बनती हैं लेकिन जनता ने कॉंगरेस को पूरा आशिरवात दिया था जितना समर्थन हमारे पास है उससे ज्यादा जनता से हमें समर्थन प्राप्ट हैं पाइलेट ने कहा कि हमारी सरकार पूरे पांच साल चलेगी सत्ता और संगठन में समनवय के सवाल पर बोले कि सत्ता और संगठन में समनवय होना चाहिए। हमने जन्ता से जो वादे किये हैं उन पर हम खरे उत्री हैं। पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई की जयनती पर देश भर में कई कारेक्रम हुए। पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पाइलेट ने वी वाजपई को नमन किया। बाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया, विधान सभा में नेता प्रतीपक्ष गुलापचन कटारिया, उपनेता प्रतीपक्ष राजेंदर सिंग्रा ठोड कई अन्यनेताओं ने वी वाजपई को याद किया। कस्टम विभाग ने जैपुर एयरपोर्ट पर बड़ी कारवाई की है। को भी ग्रिफतार किया है। आरोपियों से बरावत सोने का वजन करीब 703 ग्राम है। राजस्तान हाई कोट ने अन्यसेवाओं से आई-ए-स में पद्दोन्नति को लेकर लंबित प्रकरण में दखल देने से इनकार कर दिया है। आदालत ने कहा कि उन्हें याचिका पर सुनवाई का अधिकार नहीं है। न्यायदिश गोवर्दन बाड़दार और न्यायदिश पंकच भंडारी की खंड पीट ने यादेश राजस्तान प्रशास्निक सेवा परिशद्वा अन्यकी याचिका को खारिच करते हुए दिये। अधालत ने अपने आदेश में कहा कि अधिकरण में पिछले एक साल से मामला लंबित चल रहा है। इसके अलावा याचिका करता ने राहत लेने के लिए अदिकरण में कोई अरजी भी नहीं लगाई हैं। अधिकरण भी प्रकरण की सुनवाई अगले महा तै कर चुका है। इससे पूर्व माता गीता गायतरी का दिव्य पंचमरत से इस नान करवाने के बाद नई पोशाग धारन करवाई गई। क्रिस्मस के अफसर पर पुलिस कमिशनरेट की निर्भया इसक्वायट टीम ने जागरुपता का संदेश दिया। टीम ने सभी लोगों को मास्क लगाओ कोरोना भगाओ का संदेश दिया। पुलिस कमिशनरेट की निर्भया इसक्वायट की टीम ने क्रिस्मस के अफसर पर चांदपोल सहित अन्य चर्चों में कोरोना से बचाव के लिए प्राठना की। साथ ही सांता के द्वारा कोरोना भगाओ मार्च अपनाओ का संदेश दिया। इसी के साथ सांता परेड वा फ्लैक मार्च जैपुर सहित ग्रामिन शेत्रों में निकाला गया। कच्ची बस्तियों में रहने वाले बच्चों को गिफ्ट और चॉकलेट वित्रत की गई। बॉलिवुड की अभिनेत्री अंजली पांडे ने अपनी तरफ से बच्चों के लिए खिलोनों, किताबों वो कपडों के लिए सहायता राशी प्रदान की है। ग्राम भुरानपूरा जाटान में वीर महराजा सुरजमल का निर्वान दिवस मनाया गया। कारेक्रम में उपस्तित ग्रामिनों और अतिथी के रूप में पधारे रॉयल ग्रूप के संस्थापक रवींद्र सिंग चिंडालिया, शेर सिंग सिंगोध, प्रदेश मीडिया प्रभारी रॉयल ग्रूप का सम्मान किया गया। के अलावा, जैपूर प्रांथ धर्म जागरन प्रमुख अशोग कुमार सहित पधारे सभी अतिथियों का ग्रामिनों ने माला एवं साफा पहना कर स्वागत किया। महराजा सूरजमल के निर्वान दिवस पर अशोग कुमार उद्भोधन में कहा गया कि महराजा सूरजमल राजस्थान के भरतपूर के हिंदू शासक थे। रॉयल ग्रूप राजस्थान के संस्थापक ने कारेकरम के उपरांथ द्वारा रीठ सरला संस्क्रत पुस्तक का इमोचन किया हूँ।